जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी daily current affairs की क्लास पर। आज है 12 दिसंबर 2023 और 12 दिसंबर 2023 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs होने वाली है उसे मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पूरे जोश के साथ, पूरे होश के साथ आइए पढ़ते हैं आज के current affairs को। तो दोस्तों, कल हमने छत्तीसगढ़ के नए चीफ मिनिस्टर को देखा था, आज यहां पे मध्य प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर यहां पर आपको मिल गए हैं और बहुत ही चौंकाने वाला मामला था, बहुत ही चौंकाने वाला खुलासा था। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? Who is the new chief minister of Madhya Pradesh? तो देखिए, मध्य प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर बने हैं, इनका नाम है मोहन यादव। क्या नाम है इनका? मोहन यादव नाम है। मोहन यादव दक्षिण उज्जैन से बिलोंग करते हैं। उज्जैन जो महाकाल की नगरी है, तो ये साउथ उज्जैन से बिलोंग करते हैं। ये नए चीफ मिनिस्टर बने हैं। यहां पर अब मोहन यादव को देख पा रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, एमएलए हैं, कहां से हैं? तो उज्जैन दक्षिण से विधायक बने हैं ये, और अब यहां पे चीफ मिनिस्टर भी बन गए हैं। यहां पर मध्य प्रदेश को दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी मिले हैं। तो पहले चीफ डिप्टी चीफ मिनिस्टर है जगदीश देवड़ा और दूसरे राजेंद्र शुक्ला। राजेंद्र शुक्ला हमारी ही जन्मभूमि से हैं, ये रीवा से बिलोंग करते हैं राजेंद्र शुक्ला। अगर आपसे पूछा जाए कि विधानसभा अध्यक्ष कौन बने हैं, तो यहां पर दो यहां पर विधानसभा अध्यक्ष बने हैं नरेंद्र सिंह तोमर, जो कृषि मंत्री थे, जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे, यहां से उनको अब यहां पर ये विधानसभा अध्यक्ष बना दिया गया है। देखिए, मोहन यादव की बात करें तो बहुत लंबे समय से मुख्य विधायक नहीं रहे हैं, यह बहुत लंबा कार्यकाल नहीं रहा है। जैसे आप बहुत दिग्गज नेता देखेंगे मध्य प्रदेश में, लेकिन यहां पर ये केवल 2013 में विधायक बने थे मोहन यादव, 2013 में बने थे पहली बार, फिर 2018 में दूसरी बार यहां पर विधायक बने और फिर उच्च शिक्षा मंत्री बने। तो यहां पर इनका कार्यकाल बहुत ही कम समय के लिए था और ये चौंकाने वाला था। कल बहुत सारे नाम बताए जा रहे थे न्यूज़पेपर में, मीडिया में, लेकिन एकदम से सरप्राइजिंग नेम था मोहन यादव। और यहां पर टोटल सीटें जो जीती हैं बीजेपी ने एक सीटें जीती हैं। मध्य प्रदेश में 230 सीटें हैं और उसमें से एक सीटें यहां पर बीजेपी ने जीती हैं, भाजपा ने जीती हैं। दोस्तों, बात यहां पे मध्य प्रदेश की की है तो मध्य प्रदेश से रिलेटेड current affairs को मैं आपको यहां पर डिस्कस करने वाला हूं। तो यहां पर देखिए, आप परीक्षा संजीवनी में एमपी current affairs में डिस्कस कर रहे हैं। हाल ही में एमपी की प्रभारी मुख्य सचिव कौन बनी है, तो आप यहां पर देख पा रहे हैं, ये है वीरा राणा। तो मध्य प्रदेश की जो चीफ सेक्रेटरी बनी है वह है वीरा राणा बनी है और निर्मला बूच के बाद दूसरी महिला मुख्य सचिव है। मध्य प्रदेश की पहली महिला जो मुख्य सचिव थी वो है निर्मला बूच और इसके बाद दूसरी है वीरा राणा।
स्टैचू ऑफ वननेस का हाल ही में इनॉग्रेशन किया गया था, ओमकारेश्वर में किया गया था। ओमकारेश्वर में स्टैचू ऑफ वननेस का यहाँ पर आदि शंकराचार्य जी की मूर्ति थी जिसका यहाँ पर अनावरण किया गया है। एमपी में सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 35% का रिजर्वेशन मिला है। अभी नेशनल स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव हुआ था, कौन सा शहर सबसे बेस्ट स्मार्ट सिटी का स्थान प्राप्त हुआ है? तो यहीं पर हुआ ही था और इंदौर को सबसे बेस्ट स्मार्ट सिटी का स्थान मिला है। मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना का संबंध किस राज्य से है? एमपी राज्य से है मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना का। दोस्तों परीक्षा संजीवनी में यहाँ पर मध्य प्रदेश से रिलेटेड करंट, मध्य प्रदेश की जानकारी भी आपको यहाँ पर बता देता हूं। मध्य प्रदेश अगर देखें तो इसे हृदय प्रदेश कहा गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, हार्ट ऑफ इंडिया कहा जाता है। ठीक भारत के मध्य में स्थित है। इसे टाइगर स्टेट कहा जाता है, सोया स्टेट कहा जाता है, लेपर्ड स्टेट कहा जाता है, अलग-अलग नामों से इसे बोला जाता है। और 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश की स्थापना हुई थी 1956 में। इसकी कैपिटल है भोपाल। जिलों की संख्या भी यहाँ पे 55 हो गई है। मंगू भाई छगन भाई पटेल यहाँ के गवर्नर हैं, यहाँ के राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री आपको बता दिया मोहन यादव है। राज्यसभा सीटें 11 हैं और लोकसभा सीटें यहाँ पर 29 हैं। तो सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको एक ही क्वेश्चन में मिल गई है। दोस्तों आप सभी देख रहे हैं यहाँ के daily current affairs को जो आप देख रहे हैं। आज है 12 दिसंबर और हिंदी प्लस इंग्लिश में आपको एक क्लास मिलती है। सबसे कम समय में, केवल आधे घंटे में आपको 1.5 से 2 घंटे का स-, जो लेक्चर होता है वो आपको मिल जाता है, 1.5 से 2 घंटे का, और बहुत ही इमेज के साथ सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। 737 नंबर की क्लास चल रही है। अभी टाइम में थोड़ा बदलाव यहाँ पर आपको दिया गया है, 6:30 बजे सुबह कर दिया गया क्योंकि ठंड की वजह से, अ, यहाँ पर आपको दिक्कत ना हो तो सुबह 6:30 बजे इसका समय में बदलाव किया गया है। Raja Gupta current affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, जहां से आप ज्वाइन होकर के इंपॉर्टेंट अपडेट्स, इंपॉर्टेंट पीडीएफ के लिए आप यहां पे ज्वाइन हो सकते हैं। Studykar Application है, Studykar Application को आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पे जब जाएंगे तो आप पीडीएफ क्लास नोट्स पर क्लिक करेंगे तो daily current affairs की प्रॉपर हर महीने की हर दिन की पीडीएफ आप पढ़ सकते हैं। ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं। नवंबर महीने की मंथली मैगजीन लॉन्च हो चुकी है हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में, जो आपको ई बुक सेक्शन में देखने को मिलेगी। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लाकाडोंग हल्दी किस राज्य से संबंधित है जिसे जीआई टैग प्रदान किया गया है? Lakadong turmeric belongs to which state which has been granted the GI tag? तो दोस्तों लाकाडोंग जो हल्दी है आपको कहां पे देखने को मिलेगी? आपको मेघालय में देखने को मिलेगी लाकाडोंग। लाकाडोंग जो है गर्मियों में वापस से छह बजे ही कर देंगे, गर, गर्मियों में वापस से सिक्स एम पर कर देंगे। अभी सिक्स थर्टी है, ठंडियों का बस समय यही है। तो लाकाडोंग जो है मेघालय राज्य को अभी जीआई टैग दिया गया है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये लाकाडोंग हल्दी है, और भी चीजों को जीआई टैग दिया गया है, वो भी आपसे पूछा जा सकता है। मैं आपको सब कुछ डिस्क्राइब करूंगा। तो ये है गारो दकमंदा, ये है लारनाई मिट्टी के बर्तन और गारो चुबुची और मेघालय का लकाडोंग हल्दी, इन सभी को अभी जीआई टैग दिया गया है। इन सब का संबंध मेघालय राज्य से है। देखिए लाकाडोंग हल्दी में करक्यूमिन पाया जाता है। हल्दियों में क्या पाया जाता है? करक्यूमिन। हल्दी बहुत ही मतलब आप कह सकते हैं नेचुरल औषधि है। अगर आप हल्दी लेते हैं तो आपकी जो इम्यूनिटी है, आपकी प्रतिरक्षा जो है वो बढ़ती है, ठीक है। तो ये जो है लाकाडोंग हल्दी है। दूसरा है गारो दकमंदा। तो गारो दकमंदा आप यहाँ पर ये पारंपरिक पोशाक देख पा रहे हैं जो गारो जनजाति के द्वारा पहना गया है, ये वहां का यहाँ पर पहनावा है, इसे भी दिया गया जीआई टैग। फिर है लारनाई मिट्टी के बर्तन, तो जैतई पहाड़ी से बनाए जाते हैं, कारीगर वहां की काली मिट्टी से बर्तन बनाते हैं, जैतई जैनतई पहाड़ी से, ठीक है। फिर है गारो चुबिची क्या है? तो चावल, चावल से बना हुआ एक मादक पेय होता है, अल्कोहल होता है, ठीक है, चावल से बनता है। तो इन सभी को जीआई टैग प्रदान किया गया है, ठीक है। चलिए दोस्तों, परीक्षा संजीवनी में हम यहाँ पर परीक्षा संजीवनी में और भी महत्वपूर्ण जीआई टैग्स को पढ़ने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर सी बकथान को जीआई टैग दिया गया जो कि जंगली फल है, आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं, इसका संबंध लद्दाख राज्य से है। केसर का उत्पादन जम्मू कश्मीर में होता है और जम्मू कश्मीर से रिलेटेड है केसर। मणिपुर काला चावल का संबंध मणिपुर से है और है कोडाई कनाल मलाई पुंडू, ये तमिलनाडु से संबंध है, एक प्रकार की मिठाई होती है। और है पौंडम, पौंडम का संबंध किससे? मिजोरम से है। तो इंपॉर्टेंट जीआई टैग को भी हमने एक बार रिवाइज कर लिया है। अब देखिए जीआई टैग क्या होता है, तो जीआई टैग को बोलते हैं ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। किसी भी राज्य का, किसी भी क्षेत्र का, किसी भी जगह का एक अपना विशिष्ट पहचान होता है, उसे जीआई टैग मिलता है। जीआई टैग को लेकर के हमने 2003 से इसे इंप्लीमेंट किया है। 1999 में अधिनियम हमने लाया था और 2003 से इसे इंप्लीमेंट किया था। सबसे पहला जो जीआई टैग हमने दिया था दार्जिलिंग की चाय को दिया था। 2004 में दार्जिलिंग की चाय को यहाँ पर जीआई टैग दिया गया था। मेघालय के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो मेघालय जो है, आप देखें यहाँ पर मेघालय, ये मेघालय आप देख पा रहे हैं। तो मेघालय केवल एक राज्य से सीमा बनाता है, वो है असम, और एक अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाता है बांग्लादेश से। मेघालय की कैपिटल है यहाँ, मेघालय की कैपिटल क्या है बताएं, मेघालय की राजधानी क्या है कमेंट बॉक्स में बताएं।
शिलोंग मेघालय की राजधानी है, राज्यपाल यहाँ के फागू चौहान है, कॉनराड संगमा यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। लोकसभा सीटें दो हैं, राज्यसभा सीटें यहाँ पर एक है। यहाँ पे एक झील है, उमियम झील है, इतनी साफ है कि आप वहां की, आपको वहां पे उसकी जमीन जो सरफेस है वो देखने को मिल जाएगी। कोपिली यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रिवर है। बलपक्रम राष्ट्रीय उद्यान और नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान, गारो खासी जयंतिया पहाड़ी, गारो खासी जयंतिया जनजाति, ये सब मेघालय राज्य में आपको देखने को मिलेगी। समझ गए आप? चलिए ओके। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को किस अनुच्छेद को हटाए जाने के फैसले को बरकरार रखा है? The Supreme Court has upheld the decision to remove which article by the central government. तो दोस्तों अनुच्छेद 370 को यहां पर हटाया गया था। 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार ने सुप्रीम ये 370 अनुच्छेद हटा दिया था, जो जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्रदान करता था। 370 अनुच्छेद को अब हटा दिया गया है। अब 370 पहले हटाया गया था, इस पर कई 23 ऐसे याचिकाकर्ता थे जिन्होंने बोला था केंद्र सरकार ने इसे गलत तरीके से हटाया, इसे नहीं हटाया जाना चाहिए, असंवैधानिक है। तो इसको लेकर के सुनवाई चल रही थी, 4 साल 4 महीने 6 दिन हो चुके थे। अब जाकर के निर्णय लिया गया कि 370 जो हटाया गया है वो जम्मू कश्मीर के विकास के लिए हटाया गया है और पार्लियामेंट, संसद के पास ताकत है, संसद के पास ताकत है, केंद्र सरकार के पास ताकत है भारत में किसी भी प्रकार के संवैधानिक प्रोविजन से संबंधित बदलाव करने के। तो कोर्ट ने इस फैसले को बरकरार रखा है। आप यहाँ पे सीजेआई चंद्रचूड़ को देख रहे हैं, जो भारत के वर्तमान 50वें नंबर के सीजेआई हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। इनके साथ 5 लोगों की बेंच बैठी थी जिन्होंने बहुमत के साथ इस बात को कहा है कि ये जो 370 है जो हटाया गया है केंद्र सरकार के द्वारा, ये फैसला बरकरार रहेगा, ये सुरक्षित रहेगा। ठीक है, वो एक अस्थायी प्रावधान था, उस समय की जरूरत के हिसाब से हमने 370 बनाया था, लेकिन आज, आज अगर वर्तमान स्थिति को देखें तो 370 की जरूरत नहीं है। दोस्तों इसमें 5 लोग जो थे वो आप यहाँ पे पीठ में देख पा रहे हैं जिन्होंने डिसीजन लिया है। डी वाई चंद्रचूड़ है, जस्टिस बी आर गवई है, जस्टिस सूर्यकांत है, जस्टिस संजय किशन कौल है और जस्टिस संजीव खन्ना है। ये 5 लोगों ने मिलकर के डिसीजन लिया है। बहुत ही ऐतिहासिक फैसला है। 370 का अब हमारे इतिहास में नामो निशान मिट जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों अनुच्छेद 1 और अनुच्छेद 370 में स्पष्ट है कि जम्मू कश्मीर जो है वो भारत का अभिन्न अंग है। जब वो भारत का अभिन्न अंग है तो संविधान के जितने भी प्रावधान हैं वो सब यहाँ पे लागू होंगे। जिस प्रकार से अन्य राज्यों के लिए लागू होते हैं उसी प्रकार से जम्मू कश्मीर में भी लागू होंगे। ये बात एकदम स्पष्ट है। ठीक है, चलिए, राष्ट्रपति के आदेश के द्वारा हटाया गया था, बिल्कुल सही कहा राज, और वो भी वैलिड है, वो भी मान्य है। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने यह भी निर्देश दिए कि अभी अगर वर्तमान स्थिति को देखें तो जम्मू कश्मीर अभी यूनियन टेरिटरी है, तो वहां पे विधानसभा का चुनाव होना चाहिए और 30 सितंबर 2024 तक चुनाव कराने का आदेश दिया है। अगले साल लोकसभा का चुनाव भी है और बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है, तैयार रहिएगा, ठीक है। और 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को आर्टिकल 370 को शामिल किया गया था, अब तो पूरी तरीके से हट गया है, समझ गए आप। चलिए, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने विरोध किया है, जैसे उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती और ऐसे बड़े-बड़े नेता हैं, वहां के लोकल लीडर्स हैं। उनकी दाल गलने वाली नहीं है, उनके बेटे तो वहां पढ़ते, विदेश में पढ़ते हैं, मरता है वहां का युवा, उनको पैसे देकर के पत्थर फेंकना सिखाते हैं और फिर उनको गोली मार दी जाती है, हिंसा हो जाती है। तो इस प्रकार से हो रहा है, समझ रहे हैं आप। तो अच्छा डिसीजन है और वहां पे अभी शांति कायम है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए, यूनिसेफ दिवस कब मनाया जाता है? When is UNICEF day celebrated? तो दोस्तों यूनिसेफ डे 11 दिसंबर को मनाया जाता है। कल 11 दिसंबर था और 11 दिसंबर को यूनिसेफ डे मनाया जाता है। 10 दिसंबर को ह्यूमन राइट्स डे मनाया जाता है। कौन सा राइट्स डे मनाया जाता है? ह्यूमन राइट्स डे मनाया जाता है। आज 11 दिसंबर है, वर्ल्ड माउंटेन डे भी आज मनाया जा रहा है। कल 11 दिसंबर थी, वर्ल्ड माउंटेन डे भी मनाया गया। तो यूनिसेफ दिवस जो मनाया जाता है वो किसके लिए? बच्चों के संरक्षण के लिए है, बच्चों के एजुकेशन, बच्चों के राइट्स, इन सब पर केंद्रित होता है। तो इस बार का विषय था for every child every right. इस विषय पर यूनिसेफ का जो विश्व बाल दिवस था फोकस था, ठीक है। यूनिसेफ को कहा जाता है यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड्स बोला जाता है, ठीक है। 11 दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। 11 दिसंबर 1946 को इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क अमेरिका में देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहां पर आप देख पा रहे हैं ये है M Russell, Catherine M Russell देख पा रहे हैं, जो यूनिसेफ की वर्तमान अध्यक्ष हैं। यूनिसेफ का काम होता है बच्चों की शिक्षा के लिए काम करना, उनकी स्वच्छता के लिए काम करना, उनकी न्यूट्रिशन के लिए काम करना, उनके हेल्थ सेगमेंट में काम करना, उनके सर्वांगीण विकास के लिए काम करना, इसका मकसद होता है। अब दोस्तों बात यहां पे करेंगे, 11 दिसंबर को अंतरराष्ट्रीय पर्वत दिवस भी मनाया गया, इंटरनेशनल माउंटेन डे भी मनाया गया। तो इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है रीस्टोरिंग माउंटेन इकोसिस्टम, यह इसकी थीम है, ठीक है। और 2002 से इसे मनाया जाना की घोषणा की गई थी, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसकी घोषणा की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे भी डिस्कस करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सभी महाद्वीपों की सर्वोच्च चोटी बता रहा हूं, जितने भी हर एक कॉन्टिनेंट के चोटियों के बारे में मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि बात यहाँ पे पर्वत की की है। तो एशिया की सर्वोच्च चोटी दुनिया की सर्वोच्च चोटी है माउंट एवरेस्ट है और 8850 मीटर इसकी ऊंचाई है। यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एल्ब्रुस, जो कि 5642 मीटर की है। उत्तरी अमेरिका की सर्वोच्च चोटी माउंट मैकिनली है 6190 मीटर। दक्षिण अमेरिका की हर एक महाद्वीप की ऊंची चोटी बता रहा हूं, माउंट एकांकगुआ है। अफ्रीका की सर्वोच्च चोटी है माउंट किलीमंजारो। आपने इसमें गाना भी सुना होगा चिट्टी में, किलीमंजारो वो रजनीकांत यूज करते हैं। ऑस्ट्रेलिया की सर्वोच्च चोटी माउंट माउंट कोसियुस्को और यहाँ पे अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है विंसन मैसिफ, ठीक है। तो सारी इंपॉर्टेंट चोटियों को भी हमने यहाँ पर पढ़ लिया है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की 26वीं बैठक कहां पर आयोजित की गई है? Where was twenty sixth meeting of Eastern Zonal Council held? तो देखिए भारत को अलग अलग जोन में बैठाया जाता है, बांटा गया है और उसमें बैठक की जाती है उस क्षेत्र के विकास के लिए। तो 26वीं बैठक पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की पटना में हुई है। कहां पर हुई है? पटना में। यहां पर पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की 26वीं बैठक का आयोजन किया गया है। तो बिहार के पटना में यहां पर बैठक हुई है। भारत के गृह मंत्री आप देख पा रहे हैं अमित शाह, इनके पास एक और मंत्रालय है, इनके पास सहकारिता मंत्रालय है। तो यहां पर दो मंत्रालय हैं, एक मंत्रालय गृह मंत्रालय है और दूसरा सहकारिता मंत्रालय है। और जितने भी जोनल परिषद की मीटिंग होती है, क्षेत्रीय परिषद की मीटिंग होती है, वो गृह मंत्री ही उसकी अध्यक्षता करता है। अब यहाँ पे पूर्वी क्षेत्रीय परिषद में बिहार राज्य आता है, झारखंड राज्य आता है, उड़ीसा राज्य आता है, पश्चिम बंगाल आता है। तो इनके प्रतिनिधि यहाँ पर शामिल होते हैं। इन राज्यों के विकास को कैसे आगे ले जाया जा सके, उस रीजन में कैसे विकास किया जा सके, इस पर फोकस होता है, इस पर चर्चा होती है, ठीक है। तो इस मंच के, इस मंच पर बातचीत के माध्यम से और बहुत सारे जो विवाद होते हैं उसको भी यहाँ पर सॉल्व किया जाता है, उसका भी निपटारा किया जाता है, ठीक है। अभी पूर्वी क्षेत्रीय परिषद बैठक के उपाध्यक्ष कौन थे? बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यहाँ के उपाध्यक्ष थे। परीक्षा संजीवनी में बिहार से रिलेटेड current affairs को डिस्कस करते हैं। मिशन दक्ष कार्यक्रम किसने स्टार्ट किया है? तो यहाँ पर शिक्षा को बढ़ाने के लिए और मिशन दक्ष कार्यक्रम माइनॉरिटीज की शिक्षा के लिए बिहार में मिशन दक्ष स्टार्ट किया गया। अभी मिशन, अभी यहाँ पर नौकरियों में आरक्षण जो है वो बढ़ा दिया गया है। S T S C economic, economically backward class, backward class, तो चार वर्गों के लिए आरक्षण पैंसठ परसेंट हो गया है। अगर आप इसमें ईडब्ल्यूएस भी जोड़ दे तो पचहत्तर परसेंट आरक्षण बिहार में इंप्लीमेंट कर दिया गया है, यहाँ पे बना दिया गया है। बिहार में शिक्षकों को टेस्ट के माध्यम से सरकारी कर्मचारी का दर्जा दिया जाएगा, ठीक है। दोस्तों आज की नॉलेज की फैक्ट्री में मैं आपको बताने वाला हूं बहुत सारे इंपॉर्टेंट नगर जो किस नदी के किनारे बसे हुए हैं। इटली की राजधानी रोम है, किस नदी के किनारे है? टाइबर नदी के किनारे है। लंदन, इंग्लैंड की कैपिटल लंदन है, थेम्स नदी के किनारे है। सिन नदी की हम बात करें तो सिन नदी जो है, पेरिस जो है सिन नदी के किनारे है, फ्रांस की कैपिटल। रूस की कैपिटल मॉस्को है और ये मॉस्कोवा नदी पर है। जो ब्रह्मोस आप मिसाइल सुनते हैं ना, ब्रह्मोस, तो ब्रह्मोस जो है ये भारत की ब्रह्मपुत्रा और रशिया की यही मॉस्कोवा नदी, दोनों की नदियों के नाम से मिलकर के बना है ब्रह्मोस, जो भारत की मिसाइल है, ठीक है।
आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। हाल ही में किस देश में तमिल कवि और दार्शनिक तिरुवल्लुवर की प्रतिमा का अनावरण किया गया? In which country has the statue of Tamil poet and philosopher Thiruvalluvar has been unveiled? तो दोस्तों तमिल कवि और दार्शनिक तिरुवल्लुवर की जो प्रतिमा है फ्रांस में इसका इनोग्रेशन किया गया है, फ्रांस में इसका अनावरण किया गया है। तमिल कवि और दार्शनिक तिरुवल्लुवर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है। आप यहां पर देख पा रहे हैं, यह है तिरुवल्लुवर जी की प्रतिमा जो फ्रांस की सेरगी में इनोग्रेट की गई है, अनावरण किया गया है। और अभी अमेरिका की मैरीलैंड में भीमराव अंबेडकर जी की प्रतिमा का भी अनावरण किया गया था, मैंने आपको बताया था, पढ़ाया था। तो पीएम मोदी जी ने ये बात कही है कि भारत लगातार बढ़ रहा है और भारत और फ्रांस के बीच में किस प्रकार से सांस्कृतिक संबंधों, सांस्कृतिक संबंध, कल्चरल जो संबंध है वो कितने बढ़िया है कि हमारे देश के जितने भी बड़े लोग हैं उन सभी की मूर्ति आपको विदेशों में देखने को मिल रही है। तो ये एक मजबूत डायप्लोमेसी नीति को बताता है। देखिए तिरुवल्लुवर की बात करें तो ये ये कवि थे, ये प्रख्यात तमिल कवि थे और ये त, तमिल कवि हैं और इनका जन्म कहाँ पर हुआ है? तमिलनाडु के माइलापुर में इनका जन्म हुआ है और ये लेखक थे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट स्टैचू बताने वाला हूँ, भारत के प्रमुख स्टैचूज के बारे में बताने वाला हूँ जो अब तक अभी इनोग्रेट की गई हैं। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी की बात करें तो भीमराव अंबेडकर जी की जो प्रतिमा अमेरिका के मैरीलैंड राज्य में इसका इनोग्रेशन किया गया है। आदि गुरु शंकराचार्य की जो मूर्ति है इसे कहते हैं statue of oneness, Omkareshwar Khandwa में इसका इनोग्रेशन किया गया। रामानुजाचार्य जी की मूर्ति स्टैचू ऑफ इक्वलिटी हैदराबाद में स्थापित की गई। Statue of prosperity Nadaprabhu Kempegowda ji की मूर्ति है जो कि बेंगलुरु में स्थापित की गई है। Statue of knowledge Bhimrao Ambedkar ji की मूर्ति लातूर में स्थापित हुई है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है, केवड़िया गुजरात में स्थापित की गई है। भगवान शिव की जो मूर्ति स्टैच्यू ऑफ बिलीफ है नाथ द्वारा राजस्थान राजसमंद जिले में स्थापित की गई है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, आईएनएस सुमेधा किस देश के लामू बंदरगाह पर पहुंचा है? INS Sumedha has arrived at Lamu port of which country? तो दोस्तों आईएनएस सुमेधा जो लामू बंदरगाह कहां पर है? केन्या में है। अभी केन्या के राष्ट्रपति भारत की यात्रा पर आए थे और आईएनएस सुमेधा को हमने लामू बंदरगाह भेजा है। यहां पर आप आईएनएस सुमेधा देख पा रहे हैं। तो 9 दिसंबर को ये यहां पर पहुंचा है। ये जो नौसेना का ये जो जहाज है ये बहुत ही एडवांस्ड और मॉडर्न है, आधुनिक हथियार और एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस है। दोस्तों ये जो जहाज है भारतीय नौसेना का जो जहाज है ये मित्र देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को मजबूत करने के लिए भेजा जाता है और ये एक्सरसाइज की जाती है तो आपको पता है, ताकि हमारे दोनों देशों के संबंध जो है मजबूत हो। यहाँ पे केन्या के राष्ट्रपति देख पा रहे हैं विलियम सोमाई रूटो, ये तीन दिन की यात्रा पर भारत पहुंचे थे। इनकी मुलाकात हमारे देश के प्रधानमंत्री से हुई। विलियम रूटो भारत की पहली बार यात्रा पर आए थे, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए आइए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन। सत्ताईसवां विश्व निवेश सम्मेलन, इसका आयोजन कहां पर किया जा रहा है? Where is twenty seventh world investment summit being held? तो देखिए विश्व निवेश सम्मेलन दोस्तों कहां पर हो रहा है? न्यू दिल्ली में। कहां पर? न्यू दिल्ली में विश्व निवेश सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है, इन्वेस्टमेंट समिट का आयोजन किया जा रहा है। देखिए इसका मकसद क्या है, तो इसका मकसद ये है कि हम किस प्रकार से भारत में इन्वेस्टमेंट को और बढ़ा सकते हैं, सरल बना सकते हैं और विदेशों से इन्वेस्टमेंट को आकर्षित कर सकते हैं, हमारे डोमेस्टिक इकोनॉमी को मजबूत कर सकते हैं। तो यहाँ पर बड़ी संख्या में आपको सरकारी नीति निर्माता, विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय संगठन के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो देखने को मिलेंगे और ये चार दिनों तक ही चलेगा और ये ग्यारह से लेकर चौदह दिसंबर, कल स्टार्ट हुआ है, चौदह दिसंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा। कहां पे किया जाएगा? यशोभूमि कन्वेंशन सेंटर पर। दोस्तों यशोभूमि कन्वेंशन सेंटर दुनिया का सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर है। मंडपम आपने नाम सुना होगा, मंडपम। तो मंडपम में जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ था, ये उससे दुगना है। यशोभूमि कन्वेंशन सेंटर में कैपेसिटी बहुत ज्यादा है, ये दिल्ली में है और ये उससे दुगना बड़ा है, यहाँ पर सम्मेलन किए जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार तेईस के प्रमुख सम्मेलनों को डिस्कस करते हैं जो अभी आयोजित हुए दो हज़ार तेईस में। बायो एनर्जी समिट दो हज़ार तेईस कहां पर हुआ है? तो न्यू दिल्ली में हुआ है। विश्व बौद्ध शिखर सम्मेलन कहां पर हुआ है? न्यू दिल्ली में हुआ है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहां पर हुआ है? न्यू दिल्ली में ही हुआ है। सातवां अंतरराष्ट्रीय धर्म धर्म सम्मेलन भोपाल मध्य प्रदेश में इसका आयोजन किया गया है। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन पर। नौवां प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा, दुनिया की तीसरी सबसे मूल्यवान तंबाकू कंपनी कौन बनी है? Which has become the world's third most valuable tobacco company. तो तीसरी सबसे मूल्यवान तंबाकू कंपनी बनी है, यहां पर देखिए आप, आईटीसी लिमिटेड। कौन बनी है? ITC limited. देखिए आईटीसी लिमिटेड टाटा की ही कंपनी है जो तीसरी सबसे मूल्यवान तंबाकू कंपनी बनी है। अड़सठ पॉइंट छह अरब डॉलर की पूंजी के साथ इसने बैट को पीछे छोड़ दिया है। बैट जो कि ब्रिटिश अमेरिकन टोबैको कंपनी है, उसको पीछे छोड़ते हुए तीसरी सबसे मूल्यवान तंबाकू कंपनी बन गई है। दो उन्नीस सौ दस में आईटीसी की शुरुआत हुई थी Imperial Tobacco Company of India Limited के रूप में, बाद में इसका नाम चेंज किया गया। अभी अमेरिका की जो सबसे अमेरिका की जो कंपनी है Philip Morris, Philip Morris International, ये दुनिया की सबसे बड़ी तंबाकू कंपनी है। ठीक है, दूसरे नंबर पे अल्ट्रिया ग्रुप, दूसरे नंबर पे अल्ट्रिया ग्रुप।
आज का आखिरी इंपॉर्टेंट current affairs आप सभी के सामने ये रहा, ठीक है। भारतीय नौसेना ने किस तट पर प्रस्थान अभ्यास को आयोजित किया है? Indian Navy has conducted Prasthan exercise of which coast? तो देखिए मुंबई के तट पर, कहां पर? मुंबई के तट पर प्रस्थान अभ्यास का आयोजन किया जाता है। प्रस्थान अभ्यास जो होता है भारत की जो आर्म्ड फोर्सेस होती है उन्हीं के बीच में होता है, किसी विदेशी, किसी विदेश देश के साथ नहीं होता है। तो भारतीय नौसेना ने रक्षा, राज्य और नागरिक एजेंसियों के साथ यहाँ पर दो फेज में प्रस्थान अभ्यास का आयोजन किया है। इसका मकसद है, आपको पता है कि समुद्र से ऑयल निकाला जाता है, पेट्रोल निकाला जाता है, तेल का उत्पादन किया जाता है, तो उसकी सुरक्षा करना भी इंपॉर्टेंट है, उसके लिए मॉक ड्रिल करना पड़ता है। तो इस अभ्यास का उद्देश्य है तेल उत्पादन प्लेटफॉर्मों में उपायों और प्रक्रियाओं को मान्य करना, वैलिड करना, ठीक है। किस प्रकार से जो जहां पे ऑयल का प्रोडक्शन किया जाता है तो उसके लिए सोल्यूशन ढूंढना, ठीक है। दोस्तों भारत और अन्य देशों के बीच में बहुत सारे अभ्यास होते हैं, आइए एक बार उसे भी पूरा रिवाइज कर लेते हैं। तो संप्रीति अभ्यास भारत बांग्लादेश के बीच में होता है, बोंगो सागर अभ्यास भी भारत बांग्लादेश के बीच में होता है। मित्र शक्ति और स्लीनेक्स, मित्र शक्ति और स्लीनेक्स अभ्यास किसके बीच में होता है? भारत और श्रीलंका के बीच में होता है। मैत्री अभ्यास भारत और थाईलैंड के बीच में होता है। भारत और अमेरिका के बीच में वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास होता है। वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास किसके बीच में होता है? भारत और अमेरिका के बीच में होता है। गरुड़ शक्ति भारत और इंडोनेशिया के बीच में होता है और भारत और फ्रांस के बीच में शक्ति, वरुण, गरुड़ और डेजर्ट नाइट अभ्यास होता है। सूर्य किरण भारत और नेपाल के बीच में, हैंड इन हैंड भारत और चीन के बीच में ये अभ्यास होते हैं। मैंने इंपॉर्टेंट अभ्यास आपको बताए, ठीक है दोस्तों। अब यहां पर ट्रिपल आर सेशन पर पुराने महीनों के current affairs का रिवीजन करेंगे। आप सभी कमेंट बॉक्स पर रेडी हो जाइए, आप बताइए आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, मऊगंज किस राज्य का तिरपनवा जिला बना है? तो मऊगंज मध्य प्रदेश राज्य का 53 नंबर का डिस्ट्रिक्ट बना है। सत्यव्रत मुखर्जी का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो सत्यव्रत मुखर्जी का संबंध पॉलिटिक्स से था, राजनीति से था, पॉलिटिक्स से इनका संबंध था, ठीक है। किस भारतीय अभिनेत्री को ऑस्कर समारोह 2023 में अवार्ड प्रेजेंट करने के लिए इनवाइट किया गया था? तो ये दीपिका पादुकोण थी जिन्हें अवार्ड प्रेजेंट करने के लिए इनवाइट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखते हैं, किस नोबेल शांति पुरस्कार विजेता को बेलारूस में 10 साल की सजा सुनाई गई थी? तो इनका नाम है एलिस बलियास्की। क्या नाम है? एलिस बलियास्की को यहां पर सजा सुनाई गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने अदानी समूह मामले की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया था? तो यहां पर अदानी समूह के मामले में एएम सप्रे इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, काफी न्यूज में था। एएम सप्रे की अध्यक्षता पर यहां पर गठन किया गया था, कमेटी का गठन किया गया था। जल शक्ति अभियान कैच the rain 2023 अभियान की थीम क्या है? तो इसकी थीम है दोस्तों source sustainability for drinking water, source sustainability for drinking water. Yuva Utsav Bharat at the rate 2047 को किस संस्थान में लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों आईआईटी रोपड़ में लॉन्च किया गया है, आईआईटी रोपड़ में लॉन्च किया गया है। सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो रश्मि शुक्ला जी को अपॉइंट किया गया है एसएसबी का महानिदेशक। विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वन्य जीव दिवस 3 मार्च को मनाया जाता है, 3 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। वियतनाम की नेशनल असेंबली ने किस देश का नया राष्ट्रपति चुना है? किसे देश का नया राष्ट्रपति चुना है? तो वू वान थुओंग, वू वान थुओंग वियतनाम की नेशनल असेंबली के नए राष्ट्रपति बने हैं। दोस्तों यहाँ पर हम यहाँ पर 11 दिसंबर के current affairs का रिवीजन करेंगे, जो 11 दिसंबर में आपने current affairs पढ़ा था, यानी कल पढ़ा था। तो आइए देखते हैं विष्णुदेव साय किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने? तो छत्तीसगढ़ के विष्णुदेव साय यहाँ पर नए मुख्यमंत्री बने हैं। ठीक है, देखिए छत्तीसगढ़ में भी भगवान विष्णु हैं, मतलब विष्णु मतलब कृष्ण जी, कृष्ण जी का दूसरा नाम, और मोहन जी यहाँ मध्य प्रदेश में है। ठीक है, तो यहाँ पर लगातार भगवानों के नाम पे चीफ मिनिस्टर आ रहे हैं, देख रहे हैं आप। लाल रिनपुई किस राज्य के पहली महिला मंत्री बनी है? तो लाल रिनपुई मिजोरम राज्य की पहली महिला मंत्री बनी है। ठीक है, ग्लोबल लीडर अप्रूवल लिस्ट में सबसे पहले स्थान पर कौन है? तो नरेंद्र मोदी छिहत्तर परसेंट रेट के साथ सबसे पहले स्थान पर है। भारत का पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन कहां बनकर के तैयार हुआ है? तो अहमदाबाद में बुलेट स्टेशन बनकर के तैयार हो गया है। अहमदाबाद से मुंबई चलेगी बुलेट ट्रेन। 10 दिसंबर को विश्व स्तर पर किस दिवस के रूप में मनाया जाएगा? तो 10 दिसंबर को मनाया जाता है मानव अधिकार दिवस। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? भारत यहाँ पे सातवें स्थान पर है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च संगोष्ठी 2023 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो इसका आयोजन न्यू दिल्ली में किया गया। कहां पर? नई दिल्ली में किया गया। वीमेंस प्रीमियर लीग के सीजन टू में सबसे महंगी भारतीय खिलाड़ी कौन बनी है? तो सबसे महंगी भारतीय खिलाड़ी काशवी गौतम बनी। कौन बनी है? काशवी गौतम। गुजरात टाइटंस ने इन्हें खरीदा है। भारत को कितने साल के लिए अंतरराष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद में चुना गया है? तो दो साल के लिए भारत को चुना गया है। अमेरिका के विदेश मंत्रालय ने अंतरराष्ट्रीय भ्रष्टाचार रोधी चैंपियन किसे घोषित किया है? तो दोस्तों निखिल डे को घोषित किया है। दोस्तों ल्यूसेंट जीके में हिस्ट्री में पांच महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं कि आपकी हिस्ट्री कितनी अच्छी है। विष्णु पुराण में किस राजवंश का आपको वर्णन मिलेगा? तो विष्णु पुराण में आपको मौर्य वंश के बारे में जानकारी प्राप्त होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? तो जैन साहित्य को, जैन लिटरेचर को आगम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आगम बोला जाता है। हड़प्पा किस नदी के किनारे आपको देखने को मिलेगा? तो हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे आपको देखने को मिलेगा। हड़प्पा किस नदी किनारे था? रावी नदी किनारे। वेदांगों की संख्या कितनी है? तो वेदांगों की टोटल संख्या छह। कितनी है? छह वेदांग है। चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी था बिंदुसार। कौन था? बिंदुसार इसके उत्तराधिकारी थे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अब मैं आपको 12 दिसंबर के current affairs का टेस्ट कराने वाला हूं। ये टेस्ट ये इसलिए होता है कि आपने कितने अच्छे से पूरे current affairs को ध्यान से सुना है, इसलिए आखिरी में आपका टेस्ट लिया जाता है। तो पहला क्वेश्चन ये रहा, नरेंद्र सिंह तोमर किस राज्य के विधानसभा अध्यक्ष बने हैं? तो मध्य प्रदेश राज्य के विधानसभा अध्यक्ष बने हैं। स्टैच्यू ऑफ वननेस कहां पर आपको देखने को मिलेगा? तो ओमकारेश्वर में स्टैच्यू ऑफ वननेस खंडवा में आपको देखने को मिलेगा। सी बकथॉर्न कहां से रिलेटेड है? तो सी बकथॉर्न का संबंध लद्दाख से, इसे जंगली फल बोला जाता है। कॉनराड संगमा किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? तो कॉनराड संगमा मेघालय राज्य के चीफ मिनिस्टर हैं। कहां के हैं? मेघालय राज्य के चीफ मिनिस्टर हैं। ठीक है, ओके। जम्मू कश्मीर किस वर्ष केंद्र शासित प्रदेश बना? जम्मू कश्मीर 2019 में 31 अक्टूबर को केंद्र शासित प्रदेश बना है। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहां पर है? यूनिसेफ का हेडक्वार्टर, यूनिसेफ का मुख्यालय कहां पर है? यूनिसेफ का मुख्यालय आपसे पूछा जाए तो न्यूयॉर्क में। कहां पर है? न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट है, एशिया की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? एशिया की सर्वोच्च चोटी, दुनिया की सर्वोच्च चोटी है माउंट एवरेस्ट है। रोम नदी, रोम किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो रोम की हम बात करें, इटली की कैपिटल रोम है, तो ये टाइबर नदी के किनारे कौन है? टाइबर नदी के किनारे है रोम। स्टैचू ऑफ नॉलेज कहां पर स्थित है? स्टैचू ऑफ नॉलेज लातूर में स्थित है। कहां पर है? लातूर में है स्टैच्यू ऑफ नॉलेज। नेक्स्ट है, विलियम सोमाई रूटो किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो विलियम सोमाई रूटो केन्या के जो है राष्ट्रपति हैं। किस देश के राष्ट्रपति हैं? भारत की यात्रा पर आए थे, तो यहां पर ये आप देख पा रहे हैं केन्या के। आज का सवाल है दोस्तों, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। आपको पहचानना है कि जीआई टैग दिया गया है, ये क्या है, इसके बारे में आपको तीन से चार लाइनें लिखनी है। हंड्रेड परसेंट मैं कमेंट पिक करना भूल जाता हूँ, कमेंट पढ़ता हूँ आप लोगों का, हंड्रेड परसेंट कमेंट आपका कल पिक किया जाएगा। अभी देखिए कि आपके लिए काम की बात है, उत्तराखंड की एक वैकेंसी जारी हुई है। Uttarakhand subordinate service selection commission ने ग्रुप सी की वैकेंसी जारी की है। तो ये वैकेंसी आपको यहाँ पर सर्च कर लीजिएगा, UK triple S C group C recruitment test 11 दिसंबर 2023 से फॉर्म भरे जाने, कल से भरे जाने।
इकतीस दिसंबर तक फॉर्म भर सकते हैं। सारी डिटेल्स आपको ग्रुप में मिल जाएगी। इसके अलावा आप वहां पे साइट में जाकर के डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों जनवरी से लेकर नवंबर महीने का महामैराथन अपलोड हो चुका है। हर महीने का Monthly Current Affairs आता है, नवंबर महीने का अपलोड हो चुका है। दो प्रकार के वीडियो मैं आपको देता हूं, 240 क्वेश्चन, एक 60 प्लस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट डिटेल्स के साथ। और दोस्तों ये आप मैगजीन देख पा रहे हैं, पूरे महीने की सारांश होती है जो आपको Studykar Application पर आपको मिलेगी। ई बुक सेक्शन में जाओगे तो मिल जाएगी।